Hello student, कैसे हो आप सभी? सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग। आज का हमारा मैथ और रीजनिंग का practice set 4 है। इसी तरह हम डेली आपको एक practice set provide करवाते रहते हैं। अगर भी चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज की हमारी जो क्लास होगी HSSC CET के ऊपर, very very most important question है जो आपके लिए, इनका लेवल भी मैथ और रीजनिंग का बहुत कुछ ठीक देखने को मिलेगा आपको इस practice set के अंदर। बस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन पर क्लिक कर लें।
चलिए स्टूडेंट, क्वेश्चन है आपका आई जे और उसके बाद है पी और आर, ठीक है, पी और आर है और इसी तरह बताना है हमें यहाँ पर क्या आएगा। अब देखो आई और ये था आई और जे और उसके बाद क्या है पी और आर है। अब देखो आई के अंदर जब सेवन ऐड करेंगे तो कितना आएगा, पी आएगा। इसी तरह जब जे के अंदर एट ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा, आर हो जाएगा। सेम इसी तरह ये था एस यू और यहाँ पर बताना था। अब देखो एस के अंदर से जब सात माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, एल हो जाएगा। उसी के बाद इसके अंदर आठ माइनस करेंगे तो हो जाएगा हमारा एम बी। राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 47 रीजनिंग से है। इसके बाद हम मैथ के क्वेश्चन भी करेंगे। चार ऑप्शन है, परमवीर चक्र, अशोक चक्र, वीर चक्र और महावीर चक्र। इसके अंदर बताना हमें कौन सा अलग होगा। तो अशोक चक्र है ना, वो इसके अंदर अलग हो जाएगा। बाकी परमवीर चक्र हैं और वीर चक्र हैं और महावीर चक्र हैं, ये तीनों के तीनों वीरता के पुरस्कार हैं भी। किसके पुरस्कार हैं? वीरता के पुरस्कार हैं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48, चार तीन बारह, यानी चार और तीन को गुणा करी है ना तो कितना हुआ, बारह हुआ। इसी प्रकार नौ और दो को गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, अठारह। तीन और छः को करेंगे तो अठारह। जब चार और दो को गुणा करेंगे तो आठ होगा, यानी जीरो आठ आना चाहिए था यहाँ पर, तो यहाँ पे सोलह दे रखा था, यानी राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अभी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नीचे दिए गए इस प्रकार है, इसको भी कंप्लीट करना है। हमें पता है अभी एम है, ये दे रखा है आपको, एक दे रखा है एम, फिर है एन, फिर है पी और इसके बाद में एस टी वी। अब देखो सभी के अंदर का जो गैप होगा, यानी इसके अंदर सिक्स ऐड करेंगे, फिर इसके अंदर सिक्स ऐड करेंगे, इसके अंदर सिक्स ऐड करेंगे तो सेम हो जाएगा। जब एस के अंदर छः ऐड करेंगे तो वाई हो जाएगा। इसी प्रकार ये कंटिन्यू चलता रहेगा। अब देखो एफ के अंदर जब छः ऐड करने लग जाएंगे तो हो जाएगा हमारा ई, उसके बाद में एफ और उसके बाद में जी एच हो जाएगा भी, यानी राइट आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा भी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस प्रकार का क्वेश्चन अगर एग्जाम के अंदर आ जाए आपके तो किस प्रकार हल करना। सबसे पहले इनको काउंट कर लो कितने हैं, एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, चार और दो छः, एक सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, यानी टोटल कितने हैं, बारह हैं। यानी इनके क्या बना लेंगे भी, जोड़े बना लेंगे, यानी कि पेयर बना लेंगे। कितने के पेयर बना लेंगे, चार चार के पेयर बना लेंगे। अब देखो इसको किस प्रकार करते हैं, चार चार के पेयर बनाओगे ना तो यहाँ पे देखो सबसे पहले क्या दिखाई दे रहा है आपको, एम और एन दिखाई दे रहा है, यानी हमें पता है एम और एन इकट्ठे आएंगे। आगे क्या दे रखा है आपको, ये दे रखा है एम के बाद में ओ, इसके बीच में डॉट है, यानी हमें पता है इसको कंप्लीट करने के लिए, यानी कि यहाँ पे मैं अलग-अलग डाल देता हूँ। अब देखो यहाँ पे चार का गैप बना देंगे, यानी इसको क्रॉस कर लिया, इसी के बाद में यहाँ पे चार का गैप बना देंगे। अब देखो एम के बाद में क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा, फिर ओ है, फिर क्या आ जाएगा, पी आ जाएगा, फिर एम एन है, फिर आ जाएगा ओ, फिर क्या आ जाएगा, पी है, फिर क्या आ जाएगा, स्टार्टिंग में एम आ जाएगा, एन ओ, फिर क्या आ जाएगा अभी, पी आ जाएगा, एन पी ओ एम, यानी राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आशा करूंगा आपका डाउट क्लियर हो गया है। अब देखो next question, question very very important. Sunita सामने से, यानी यहाँ से देख रहे हैं हम, मान के चलो यहाँ से देख रहे हैं, नौवें स्थान पर है, ओके। और उसके बाद सुनीता के बाद में, यानी ये थी सुनीता, सुनीता बैठी है नौवें स्थान पर, और इसके बाद और रेखा से पहले, यानी यहाँ पे है रेखा, और इन दोनों के बीच में कितनी लड़कियां हैं, छः लड़कियां हैं। यहाँ पे कितनी लड़कियां हैं अभी टोटल इन दोनों के बीच में, छः लड़कियां हैं, यानी नौ तो यहाँ पे थी, छः इसके बाद में, ठीक है। यहाँ पे है भी रेखा, रेखा के बाद में यानी आखिरी छोर से बारहवें स्थान पर कौन सी है, रेखा, यानी पीछे से देखें तो रेखा कौन सा स्थान आ जाता है अभी, बारह आ जाता है, प्लस कर दो बारह। पूछा क्या है, छात्रों की कुल संख्या, तो नौ छः पंद्रह, पंद्रह और बारह कितने हो गए, सत्ताईस हो गए, यानी राइट आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर डी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन भी, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, एक आदमी अपने कार्यालय की तरफ जाता है। डायरेक्शन से आपके एग्जाम के अंदर एक या दो क्वेश्चन आएंगे। ये हो गया आपका पूर्व, ये हो गया यहाँ पे लिख लो नहीं पूर्व, और यहाँ पे पश्चिम, यहाँ पे उत्तर और यहाँ पे दक्षिण। अब देखो एक आदमी आठ किलोमीटर चलता है अपने पूर्व की ओर, पूर्व ऊपर था तो आठ किलोमीटर चला दिया इसको यहाँ पर, फिर दाहिने ओर मुड़ जाता है और छः किलोमीटर चलता है, इस साइड चलेगा छः किलोमीटर, ओके। अब उसके घर से थोड़ी दूर है, यानी घर तो यहाँ पे था और यहाँ से मिला देंगे इस दूरी को। अब देखो समकोण त्रिभुज बन गई, ये तो बन गया आधार, और ये क्या हुआ अभी लंब, और ये क्या है कर्ण, और इसका स्क्वायर करते हैं तो छः का स्क्वायर करोगे प्लस एट का स्क्वायर करोगे और सारे का रूट, छः का स्क्वायर करोगे छत्तीस, आठ का स्क्वायर करोगे चौंसठ, इन दोनों को ऐड करोगे तो हंड्रेड का रूट, और हंड्रेड किसके बराबर होता है, दस के बराबर होगा। यानी इसके अंदर देखो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर यहाँ पे दो ऑप्शन होते, अब देखो और इसकी डायरेक्शन भी कौन सी है, यहाँ पे तो थी दक्षिण और यहाँ पर है पूर्व, यानी दक्षिण पूर्व हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा अभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जब सुरेश है वो मोहन को देखता है, जब सुरेश है वो मोहन को देखता है और उसकी पहचान अपने भांजी में, यानी यहाँ पे है सुरेश और यहाँ पे है अभी मोहन। ओके, सुरेश की भांजी यानी इसकी होगी ये भांजी और भांजी का भाई, यहाँ पे इसका भाई। ओके, भाई के पिता, पिता कौन है अभी, मोहन ही है, तो मोहन क्या लगा इसका, बहनोई लगा, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 54। अब देखो इसके अंदर क्या दे रखा है, तीन पत्थर हैं वो अलग अलग आदमियों से लिखे हुए हैं, ठीक है, और तीनों लिफाफे हैं, यानी कि तीन तो थे लेटर और तीनों लिफाफों के अंदर इस तरह डाल दिए कि बिना देखे पत्ते लिख दिए, यानी कि उनका एड्रेस लिख दिया और सही पत्थर लिफाफे के अंदर है उसकी क्या प्रायिकता होगी। अब देखो टोटल पत्थर कितने थे, एक पहला था और दो था और तीन था, यानी टोटल फैक्टोरियल कितने हो गए, फैक्टोरियल से क्वेश्चन है, तीन फैक्टोरियल हो गया। अभी इसको हल करेंगे तो तीन गुणा में दो गुणा में एक, यानी कुल संभावना कितनी हो सकती है, छः हो सकती है। और निकाला कितना है, सही पत्थर, यानी आएगा तो इन तीनों में से एक ही सही आएगा, तो एक बटे कितने, कुल परिणाम कितने हुए छः, यानी प्रोबेबिलिटी कितनी हुई एक बटे छः, यानी प्रायिकता कितनी हुई एक बटे छः भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, very very important question, sine theta है आठ बटे सत्रह। इसके लिए भी इस प्रकार के क्वेश्चन के लिए आपको सबसे पहले त्रिकोणमिति बनानी पड़ेगी, यानी कि समकोण त्रिभुज। इसके अंदर क्या होता है, साइन, यानी कि ये होता है हमारा लाल बटे कक्का, यानी इसका मतलब होता है भी एल से लंब, ए से आधार, एल से लंब, इसी प्रकार के से हो गया कर्ण, यानी ये तो हो गया लंब, ये हो गया आपका आधार, ये लिख लेता हूँ मैं एल, और ये क्या हो गया आपका कर्ण। और यहाँ पे होता है भी साइन, और होता है कोस, फिर होता है टेन, होता है यहाँ पे कोट, यहाँ पे सिकेंट और यहाँ पर कोसिकेंट। हमें क्या पूछा है, साइन आठ बटे सत्रह, यानी एल बटे के कितना है आपका, यानी एल का मान है आठ और के का मान कितना है सत्रह है अभी, ठीक है। इसी प्रकार अब देखना क्या है, यानी यहाँ से क्या निकाल लेंगे हम, ए निकाल लेंगे, यानी सत्रह का स्क्वायर करेंगे कितना होगा दो सौ नवासी, और आठ का स्क्वायर करेंगे चौंसठ, जब इसमें से निकालेंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ पच्चीस हो जाएगा। दो सौ पच्चीस का जब रूट करोगे तो आधार आ जाएगा हमारा पंद्रह भी, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब देखो two sine plus cos theta, यानी टू तो टू रख लिया, साइन का मान कितना है आठ बटे सत्रह, प्लस में क्या है कोस थीटा। अब देखो ये क्या बोल रहा है, और नब्बे डिग्री अगर यहाँ तक होता ना, इतने तक होता तो, तो हम इसको यहीं पर लिख लेते। अगर ये कह रहा है अभी एक सौ अस्सी डिग्री से कम है तो यहाँ पे प्लस की जगह क्या कर लोगे हम, माइनस कर लेंगे। और कोस थीटा का मान क्या होता है, कोस होता है हमारा ए बटे के, क्या होता है अभी ए बटे के होता है, यानी आधार बटे कर्ण। आधार कितना था पंद्रह था और कर्ण कितना है, है सत्रह है। अब देखो आठ दूनी सोलह बटे कितने हो गए सत्रह माइनस का पंद्रह बटे सत्रह, यानी सोलह में से पंद्रह गए एक बटे सत्रह बच गया, ऊपर वाला आ गया एक बटे सत्रह। नीचे देखो तीन कोस यानी कि तीन कोस को क्या, कोस का मान था अभी आपका पंद्रह बटे सत्रह, यानी माइनस का पंद्रह बटे सत्रह प्लस का पाँच गुणा में साइन, साइन कितना है आठ बटे सत्रह, पंद्रह की तीन की गुणा करेंगे माइनस का पैंतालीस बटे सत्रह, इसी प्रकार प्लस का आठ पाँच चालीस बटे सत्रह। इसको हल करने पर कितना आया माइनस का पाँच बटे सत्रह। अब लिखना है बटे के ऊपर लिखना है, यानी साइन वाला ऊपरला मान क्या था एक बटे सत्रह, और भाग के अंदर करोगे तो कितना हो जाएगा हमारा नीचे से माइनस का पाँच बटे सत्रह, यानी यहाँ पे लिख देता हूँ मैं इसको थोड़ा सा, यानी ये हो जाएगा एक बटे सत्रह। एक मिनट थोड़ा सा मार्कर चेंज कर लेता हूँ, एक मिनट भाई। अब देखो यहाँ पे लिख दिया मैंने एक बटे सत्रह और भाग में पलटेंगे तो इसको हो जाएगा सत्रह बटे माइनस का पाँच, सत्रह से सत्रह कैंसिल आया कितना माइनस का एक बटे पाँच, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया डी हो गया। राइट आंसर कौन सा हो गया ऑप्शन नंबर डी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन समूह के अंदर हमें दे रखा है छः चार और आधार दे रखा है, उनका मध्य दे रखा है, यानी तीन संख्याएं हैं, ये लिख लिया छः और अगली है चार और उसके बाद है पाँच। इनका मध्य कितना दे रखा है, इसका है पंद्रह, इसका है साढ़े बाईस, बाईस पॉइंट पाँच, अगली का है चौबीस। इनको कर लो भी गुणा सभी को, पंद्रह की छः की गुणा करेंगे नब्बे, अगले ही गुणा करेंगे फिर नब्बे, इनकी गुणा करेंगे एक सौ अस्सी, एक सौ बीस। इन तीनों को ऐड कर लेंगे कितना हो जाएगा जीरो से जीरो, नौ नौ अठारह, दो बीस और एक दो एक तीन, यानी तीन सौ हो गया। टोटल कितने हुए तीन सौ। और यहीं पर इन संख्याओं को ऐड कर लेंगे छः चार दस पाँच पंद्रह। निकालना क्या, सम्मिलित माध्य निकालना था, यानी तीनों संख्याओं को पूछा तो तीनों संख्याओं को क्या कर लिया ऐड कर लिया, जोड़ लिया। पंद्रह दूनी तीस और जीरो जीरो, यानी कितना हुआ अभी सम्मिलित माध्य बीस आ गया, यानी ऑप्शन नंबर ए राइट हो गया अभी, ऑप्शन नंबर ए। आशा करूंगा आपके डाउट क्लियर होते जा रहे हैं। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में नोटिफिकेशन बेल दिया करो भी। बिल्कुल शॉर्ट तरीके से कराएंगे इस क्वेश्चन को आपको। एक्स का स्क्वायर माइनस का पाँच एक्स प्लस का छः, इसको हल करने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको, डायरेक्ट ऑप्शन उठाओ। अगर देखो ऑप्शन तीन उठा रहा हूँ मैं, यानी एक्स की जगह तीन रखना है तो तीन रखोगे तो तीन तीन कितना हो गए नौ, आगे है माइनस पाँच और तीन की गुणा करेंगे तो पाँच तीन पंद्रह प्लस का है छः। अब देखो बराबर क्या है जीरो, नौ और छः को ऐड करते हैं कितना होता है पंद्रह, माइनस का पंद्रह बराबर कितना है जीरो, पंद्रह में पंद्रह गई जीरो। यहाँ पर तो होगी ये सेट बिल्कुल तीन सही है, दूसरे केस में डाल के देखो तीन को, तो तीन तीन कितना हो गया नौ माइनस छः और तीन की गुणा करेंगे तो अट्ठारह प्लस का आठ बराबर कितना है जीरो। अब देखो प्लस प्लस वालों को जोड़ लो, नौ आठ सत्रह माइनस का अठारह बराबर जीरो, अठारह में से सत्रह घटाएंगे तो माइनस का एक बराबर जीरो, ये सुटेबल नहीं है, यानी कि ऑप्शन तीन कट गया अभी। अब उठाओ ऑप्शन नंबर दो, ऑप्शन नंबर दो उठाएंगे। अब देखो दो रखेंगे एक्स की जगह तो दो का स्क्वायर करेंगे चार माइनस का दो पंजे दस प्लस का छः बराबर जीरो, छः और चार प्लस वालों को जोड़ लो, दस माइनस का दस बराबर जीरो, तो दस में से दस गई जीरो बराबर जीरो, यहाँ पर तो हो गया बिल्कुल है ठीक। नेक्स्ट के अंदर चेक करो एक्स का स्क्वायर माइनस का छः एक्स के अंदर जब दो रखेंगे तो दो दूनी चार माइनस का छः दूनी बारह प्लस का आठ बराबर जीरो। अब प्लस वालों को जोड़ दो, आठ चार बारह में से बारह घटाएंगे तो जीरो और जीरो बराबर कितनी होगी जीरो, यानी राइट आंसर कौन सा हो गया अभी ऑप्शन नंबर बी हो गया। ऑप्शन उठा के भी चेक कर सकते हो भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो द्वितीय चतुर्थांश, ये क्वेश्चन आपको हर बार एग्जाम के अंदर आने की पूरी पूरी संभावना है। एक बार और देख लो, पिछले प्रैक्टिस सेट के अंदर भी इस प्रकार के क्वेश्चन करवाए थे। इस ये होता है हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट यानी पहला चतुर्थांश, ये होता है दूसरा, ये होता है तीसरा और ये होता है चौथा, और इसके अंदर होते हैं भी सारे प्लस वाले, ओके। इसके अंदर होते हैं माइनस फिर प्लस, इन तीसरे के अंदर होते हैं दोनों के दोनों माइनस, चौथे के अंदर होते हैं पहला प्लस और फिर माइनस। ये क्या बोल रहा है, किसी भुज के और कोटि के परिणाम। दूसरे केस में, दूसरे केस में क्या होगा अभी पहला माइनस होगा फिर प्लस होगा, यानी राइट आंसर कौन सा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर तीसरा पूछता दोनों के दोनों माइनस, अगर चौथा पूछता तो एक प्लस एक माइनस। आशा करूंगा आपका डाउट क्लियर हो गया है। इसके जो प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चन है वो थोड़े से हाई लेवल के हैं, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ए बी बराबर बी सी दे रखा है, इसी डायरेक्शन के अंदर समझा देता हूं मैं इसी आकृति में, ए बी बराबर बी सी। अब देखो इस भुजा के बराबर क्या बता रहा है बी सी। एक चीज हमेशा याद रख लेना, जो भुजा बराबर होगी तो उसके सामने वाले कोण भी बराबर होंगे, यानी ए बी के सामने वाला कोण कौन सा है, सी है, ओके, और इसके सामने वाला बी सी के सामने वाला ए है, यानी कि हमें पता चल रहा है ए के बराबर क्या है, सी है, क्लियर। और अब देखो ए बी सी कोण, ये कोण कितना दिखाई दे रहा है, बी नब्बे डिग्री, बी नब्बे डिग्री हो गया, ठीक है। अब देखो बी है जो कोण है, यहाँ पे लिख दिया मैंने, बी कितना है नब्बे डिग्री। हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है बी एक सौ अस्सी डिग्री होता है, यानी इस एक सौ अस्सी में से नब्बे घटा दूंगा जो कोण बी कितने बचेगा, नब्बे बचेगा, यानी कि ए और सी दोनों के दोनों बराबर हैं, यानी ये कितने कितने डिग्री के आ गए, ये भी पैंतालीस डिग्री का आ गया और सी भी कितने डिग्री का आ गया अभी पैंतालीस डिग्री का आ गया। क्लियर। निकालना क्या है, बी सी डी का मान निकालना है, यानी ये बी है ये सी है, जो ये एंगल दिखाई दे रहा है ये एंगल निकालना है हमें। अब देखो कोई भी ट्रांसवर्सल लाइन होती है या तिर्यक रेखा होती है, अगर उसको दो भागों में बांट दे तो उनके दोनों के दोनों कोण कितने डिग्री के बराबर होते हैं अभी एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर होते हैं, ठीक है। यानी अब देखो इन दो कोणों को अगर मैं पूछ लूँ आपसे तो कितने डिग्री के होंगे, 180 डिग्री, क्योंकि आपको पता भी है ये परपेंडिकुलर है, ये भी 90 डिग्री है और इस साइड वाला भी क्या है, 90 डिग्री। इसी प्रकार इस लाइन के अंदर देखो आप, अगर ये एंगल 45 डिग्री है और ये एंगल निकालना है, यानी टोटल एंगल तो दोनों के दोनों 180 डिग्री के बराबर हैं। हमें पता है 45 डिग्री तो सी एंगल था ऊपर वाला, ये वाला एंगल, प्लस में इसको मान लेते हैं बी सी डी बराबर किसके है, 180 डिग्री के। ओके, बी सी डी का मान निकालना है तो 180 में से भी 45 माइनस कर देंगे, 180 में से 45 माइनस करें कितना बचेगा, 135 डिग्री। तो बी सी डी का मान कितना हो जाएगा अभी, option number A right answer हो जाएगा। इसके अंदर कुछ नहीं करना था, हमें पता था बी एंगल दे रखा था 90 डिग्री, ठीक है। दोनों के दोनों एंगल कितने हो गए आपके, जो ए और सी वो बराबर हो गए। क्यों बराबर हो गए, क्योंकि इसने बोल दिया ए बी के बराबर क्या है, बी सी है। तो ए भुजा के बराबर सामने वाले एंगल भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं, यानी ए कोण और सी कोण भी क्या हो जाएंगे, बराबर, यानी दोनों पैंतालीस पैंतालीस डिग्री के हो गए। अब सी पूछा था, बी सी डी पूछा था, हमें पता है एक लीनियर पेयर यानी एक ट्रांसवर्सल लाइन यानी कि एक तिर्यक रेखा कोई लाइन को काटती है तो दोनों के दोनों एंगल होते हैं वो 180 डिग्री के बराबर होते हैं, ठीक है। इस प्रकार हम 180 में से 45 करके 135 डिग्री एंगल बी सी डी निकाल लिया। आशा करूंगा आपका डाउट क्लियर हो गया है। अब देखो क्वेश्चन ये, दो संख्याओं का योग 24 है, उनके वर्गों का योग 386 है, एक संख्या पूछी है, इसके अंदर कुछ लेंथी करने की कोई जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट ऑप्शन उठाओ। हमें क्या पूछा है, एक संख्या पूछी है, मान लो एक संख्या है आपकी 17, ठीक है, एक संख्या ले ली 17, दूसरी दोनों संख्याओं का योग हमें दे रखा है 24, तो दूसरी संख्या कौन सी हो, मान लो ये पहली संख्या है तो दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी, 24 में से 17 घटा देंगे 7 हो जाएगी। और ये क्या बोल रहा है, इनके वर्गों का योग। अब देखो 17 का वर्ग करोगे तो कितना होगा, 289, क्लियर। 7 का वर्ग करोगे कितना होगा, 49, इन दोनों को जोड़ो, नौ नौ अठारह, आठ चार बारह, दो एक तीन, तीन सौ अट्ठाईस हो रहे हैं, बट हमें चाहिए 386, यानी हमें पता चल गया ऑप्शन नंबर ए तो नहीं है। ऑप्शन नंबर बी उठाओ, यानी ऑप्शन नंबर बी क्या है, पहली संख्या ले ली हमने 19 और दोनों संख्याओं का योग दे रखा है 24, यानी पहली संख्या होगी 19, दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी भी 5 ही होगी, क्योंकि 19 और 5 को जोड़ेंगे तभी 24 होता है। और ये बोला है इनके वर्गों का योग, 19 का वर्ग करो कितना होगा 361, 5 का वर्ग करो कितना होगा 25, इन दोनों को जोड़ो, पाँच एक छः, छः दो आठ, तीन एक तीन, यानी 386 हो गया। और यहीं पर भी क्या था, वर्गों का योग 386 था, यानी राइट आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर बी। अगर ये पूछ लेता दूसरी संख्या कितनी होगी तो दूसरी संख्या हो जाएगी भी 5। आशा करूंगा आपका डाउट क्लियर हो गया है। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर क्लास अच्छी लगे तो एक बार लाइक कर दें भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मात्र 5 सेकंड के अंदर हल कर सकते हो क्वेश्चन को। 60 विद्यार्थियों की कक्षा में एक बार समझ लेना, क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से कर सकते हो। ये देखो एक 25 क्रिकेट खेलते हैं, मान लो ये सर्कल है एक, ये हो गया हमारा क्रिकेट वाला, सी से नोट कर दिया। दूसरा है टेनिस खेलने वाले, ओके।
इसको कर लिया टी से, क्लियर। अब देखो यहाँ पे जो क्रिकेट वाले हैं वो कितने हैं अभी, पच्चीस हैं, और टेनिस खेलने वाले कितने हैं, यहाँ पे लिख दिया टेनिस वाला सर्कल ये था तो बीस। अब देखो दस विद्यार्थी हैं ना, दोनों खेल खेलते हैं, यानी यहाँ पे क्या है दस लिख देंगे, क्लियर। यहाँ पे कितना हो गया हमारा, दस हो गया। अब देखो पच्चीस में से दस घटाएंगे, अगर केवल पूछ लेता क्रिकेट वाले तो पंद्रह बच गए, टेनिस का घटाएंगे तो बीस में से दस फिर घटा दो, यहाँ पे बच गए दस। अब हमें पता चल गया कि केवल टेनिस खेलने वाले तो हैं दस और क्रिकेट केवल खेलने वाले हैं पंद्रह और दोनों खेलने वाले हैं दस, यानी टोटल कितने हुए, एक तो थे पंद्रह, दोनों खेलने वाले हैं दस, टेनिस खेलने वाले हैं दस, यानी टोटल कितने हुए दस दस बीस दस तीस, यानी पैंतीस, क्लियर। यानी कि इसने क्या पूछ लिया, उन विद्यार्थियों की संख्या बताओ जो न तो टेनिस खेलते हैं न क्रिकेट, यानी टोटल स्टूडेंट कितने थे साठ, साठ में से कितना कर लो पैंतीस माइनस कर लो, यानी कितना बच जाएगा पच्चीस, आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अभी कुछ नहीं करना था, सर्कल बना लिए दोनों, एक क्रिकेट का बना लिया एक टेनिस का बना लिया, पच्चीस खेलते हैं क्रिकेट यानी पच्चीस खिला लिए यहाँ पर क्रिकेट, इसी प्रकार यहाँ पे खिला लिए बीस टेनिस। अब देखो दोनों खेल खेलते हैं दस, तो पच्चीस में से दस घटाएंगे तो पंद्रह बच गए केवल क्रिकेट वाले, इसी प्रकार टेनिस वाले बच गए दस, पंद्रह और दस और बीस वाले दस को जोड़ दिया पैंतीस खिलाड़ी हैं वो खेल खेल रहे हैं, चाहे वो क्रिकेट खेलें चाहे टेनिस खेलें चाहे दोनों खेल खेलें। इसने पूछा नए खेलने वाले, तो साठ टोटल थे, साठ में से पैंतीस घटा दिया, बच गया कितना पच्चीस बच गया अभी। आशा करूंगा आपका डाउट क्लियर हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, very very important question. Question क्या कहता है हमें, पंद्रह रुपये प्रति लीटर दूध, ये लिख लो यहाँ पर दूध, ठीक है, और यहाँ पर लिख लो भी पानी, क्लियर। दूध और पानी लिख लिया। पंद्रह रुपये लीटर प्रति दूध में पानी कितना मिलाया जाए कि प्रति मिश्रण है वो नौ लीटर हो जाए। अब देखो दूध का रेट कितना है पंद्रह लीटर, और पानी का तो कोई मूल्य नहीं होता, पानी तो कितना मर्जी मिलाओ, तो जीरो लिख लिया। इन दोनों को बेचना है अभी कितने रुपए लीटर, नौ रुपये लीटर। अब देखो यहाँ से अनुपात निकालनी, नौ में से इस जीरो को घटाना तो कितने बचेंगे नौ, पंद्रह में से इस नौ को घटाना कितने बचेंगे छः, यानी कितना आ गया हमारा नौ रेशो छः आ गया। इसको और काटेंगे तो तीन तीन नौ और तीन दूनी छः। पूछ क्या लिया, अनुपात कितना होगा, तो तीन अनुपात दो, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा अभी, सी हो जाएगा। दूध और पानी को अलग अलग कर लिया, पंद्रह रुपये लीटर दूध था लिख लिया, पानी का कोई मूल्य नहीं होता क्योंकि पानी कितना ही मर्जी मिलाओ, तो पानी लिख लिया जीरो। दोनों को बेचना है नौ रुपये प्रति लीटर, नौ रख लिया यहाँ पर। अब इस जी नौ में से जीरो घटानी है, ठीक है, तो बच गया कितना नौ, पंद्रह में से नौ घटाना बच गया कितने छः, नौ अनुपात छः आ गया, नौ रेशो छः आ गया। तो इसको थोड़ा शॉर्ट और करोगे तो तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, यानी तीन अनुपात दो हमारा क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। अब देखो next question, very very important question है। ब्याज के रूप में एक सौ पचास रुपये, यानी ब्याज कितना मिल रहा है। आज के क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अभी। ब्याज के दे रखे है आपको एक सौ पचास रुपये साधारण ब्याज पर, यानी टाइम कितना दे दिया छः महीने, और दर कितनी दे दी यानी रेट कितनी दे दी चार परसेंट। पूछ क्या लिया कितना पैसा यानी मूलधन पूछ लिया। हमें पता है मूलधन का सूत्र क्या होगा, यानी कि मूलधन का सूत्र होता है ब्याज गुणा में सौ, यानी यहाँ पे लिख दिया बी से नोट कर दिया ब्याज को, ब्याज गुणा में सौ और बटे होता है दर गुणा में समय, ठीक है, दर गुणा में समय। मूलधन निकालना है, ब्याज कितना हमारा डेढ़ सौ है तो डेढ़ सौ रख लिया यहाँ पर, गुणा में कर दिया सौ, बटे कितना दर कितनी थी चार परसेंट, समय कितना था छः वर्ष, छः महीने थे भी। इस महीने को साल में बनाएंगे तो छः बटे बारह करेंगे तो बारह चल जाएगा ऊपर, छः दूनी बारह, चार पच्चीस सौ और पच्चीस दूनी कितने हो गए पचास, और पचास और डेढ़ सौ की गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा राइट आंसर है पिचहत्तर सौ रुपये आ जाएंगे। और पिचहत्तर सौ रुपये क्या थी भी मूलधन था, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा बी। ब्याज का सूत्र लगाना था, साधारण ब्याज का सूत्र क्या होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ, हमें मूलधन निकालना था तो ब्याज गुणा सौ बटे दर गुणा में समय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ए और बी ने वर्क एंड टाइम से भी क्वेश्चन है, ए और बी ने मिलकर चार दिन कार्य किया, ये रख लिया ए और ये ले लिया बी, और दोनों कितने दिन करते हैं अभी काम चार दिन, क्लियर। ए अकेला काम करता है बारह दिन, पूछ लिया बी से करवाना है, यानी सबसे पहले एलसीएम निकालो, एलसीएम आ गया बारह, चार को बारह को चार से भाग देना है तो चार तीन बारह, इस बारह को बारह से देंगे तो एक बच गया। अब देखो बी निकालना है, अब देखो ए प्लस बी में से ए प्लस बी में से बी माइनस करेंगे तो कितना बचेगा ए ही बचेगा, यानी कहने की बात क्या है इस ए प्लस बी वाली इकाई कितनी है तीन है, और ए की इकाई कितनी है एक है, यानी कितना बचा दो। टोटल काम था बारह, भाग दे दो दो से बी का आ जाएगा दो छिके बारह, यानी कितने दिन में आ जाएगा काम छः दिन के अंदर कर लेगा अभी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यक्ति की उम्र बेटी से इतना चार गुना है, इसके अंदर भी डायरेक्ट ऑप्शन उठाओ आप, वर्तमान के अंदर आयु बतानी है, वर्तमान में यानी ऑप्शन उठा लिया मैंने चालीस और दस, क्लियर। अब देखो एक व्यक्ति की आयु है ना अपने बेटे से चार गुना है, तो इसके अंदर चार गुना दिखाई दे रही है, इन दस चौके चालीस, क्लियर। बीस वर्ष बाद इन दोनों को बीस ऐड कर दो, दोनों के अंदर बीस ऐड कर दो, क्योंकि बीस वर्ष बाद दोनों की पूछी है। चालीस बीस कितने हो गए साठ, और बीस और दस कितने हो गए भी तीस। अब ये बोल रहा है बीस वर्ष बाद उसकी आयु है ना बेटे की आयु से दोगुनी हो जाएगी, तो तीस दूनी कितना हो रहा है साठ, यानी दोगुनी हो रही है ना, तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जब एक अकेला पासा फेंका जाता है तो चार और पांच अंक आने की प्रायिकता बताओ। हमें पता है एक डाइस होती है यानी लूडो होती है, उसके ऊपर कितने अंक होते हैं छह अंक होते हैं। अभी कितने अंक होते हैं छः अंक होते हैं टोटल। पूछ क्या रहा है, चार और पाँच। अब देखो चार और पाँच कितनी बार आ रहे हैं, दो बार आ रहे हैं, और टोटल पासे पर कितने होते हैं, छः होते हैं, यानी इसको काटोगे तो एक बटा तीन क्या आ जाएगी, प्रायिकता आ जाएगी, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगर प्रोबेबिलिटी की क्लास आपको पूरी डिटेल से देखनी है तो उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, अभी जाकर चेक कर लें। तो आज की क्लास में इतने सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको करवाए। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसी के साथ में बता देते हैं आपको, कल हमारा प्रैक्टिस सेट पांचवा होगा भी। कल प्रैक्टिस सेट कौन सा होगा, पांचवा होगा, और उसको देखना है तो उसके लिए अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल पर क्लिक कर लेना। अगर क्लास अच्छी लगी है तो लाइक कर दें प्लीज़, आपका एक लाइक नेक्स्ट वीडियो के लिए हमें मोटिवेशन देगा। अगर और भी कोई डाउट हो आपका इस क्लास से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर आपका कमेंट का रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।